आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं Vinca plant को अपने गमले में कैसे लगाएं, इसकी देखभाल कैसे करें, ज़्यादा फ्लावर हम कैसे पाएँ इस प्लांट से। तो दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, मैंने दो प्लांट Vinca वाले ख़रीदे थे और अगर आपने अभी तक नहीं ख़रीदा है तो आप इसको अभी भी बाई कर सकते हैं। ये हाइब्रिड Vinca plant है, ये विंटर सीजन में भी आपको फ्लावरिंग देगा। जो देसी वाली किस्म होती है वो सर्दियों में फ्लावरिंग नहीं देती है, तो आपको हाइब्रिड वाली आपको बहुत सारी किस्में मिल जाएंगी, बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाएंगे, तो जो भी आपको पसंद हो आप ले सकते हैं। अगर सॉइल मीडिया की बात की जाए तो यहाँ पे मैंने 50% गार्डन सॉइल, 20% सैंड और 30% कंपोस्ट लिया है। किसी भी मिट्टी में आप इसको लगा सकते हैं। गमले की बात की जाए तो यहाँ पे मैं 8 इंच वाले गमले यूज़ कर रहा हूँ। Vinca plant आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन में मिल जाएगा। इसको sadabahar प्लांट भी बोलते हैं, यानी हमेशा हरा भरा रहने वाला पौधा बोलते हैं। तो बहुत सारे कलर ऑप्शन में आपको ये पौधा मिल जाएगा, ये फूल मिल जाएगा, तो आप इसको बड़ी आसानी से लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको पॉली बैग को हटा लेना है, उसके बाद में अपने गमले में थोड़ी सी मिट्टी डाल देनी है। इसके बाद में हम अपना पौधा इसमें डाल देंगे। इसके बाद में चारों साइड से आपको मिट्टी डाल देना है और आपका पौधा लग के तैयार हो गया। अगर देखभाल की बात की जाए तो ज़्यादा फूल पाने के लिए आपको अपने पौधे को हमेशा धूप में रखना है, छायादार जगह पे रखेंगे तो प्लांट की ग्रोथ होगी, लेकिन आपके पौधे में ज़्यादा फूल नहीं आएंगे। तो ज़्यादा फूल पाने के लिए आपको पौधे को धूप में ही रखना चाहिए। अगर देखभाल की बात की जाए तो हर 20 दिन पे कोई भी आप गोबर की खाद या फिर लीफ कंपोस्ट या घर पे बनी हुई खाद डालते रहिए। वैसे Vinca plant काफ़ी केयरलेस प्लांट है, ज़्यादा देखभाल आपको नहीं करनी पड़ेगी, बस एक बार आपको लगा देना है, समय समय पे खाद पानी देते रहना है, तो आप अपने पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फूल पा सकेंगे। फिर भी थोड़ी बहुत अगर आप देखभाल करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा मात्रा में भी फूल पा सकते हैं। बहुत ज़्यादा फूल पाने के लिए आपको पिंचिंग करते रहना होगा। इसमें जो सीड पॉट होते हैं, यानी जो बीज इसमें लग जाते हैं, उसको आपको तोड़ते रहना होगा। पिंचिंग करने से आपका जो पौधा होता है वो घना हो जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, नर्सरी वाले पौधे को शुरू से ही पिंचिंग करते रहते हैं, जिससे पौधा पूरा छोटे से ही घना हो जाता है और ज़्यादा फूल आपको मिल सकता है। तो पिंचिंग भी आपको करते रहना है। Vinca plant पे ज़्यादा फूल कैसे पाएँ, इसके ऊपर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो मैं नीचे लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।